पचास से भी जाधा Udemy के कोर्स आपको इस वीडियो के तरूप बिल्कुल फ्री में मिल सकते हैं और सिर्फ कोर्स ही नहीं कोर्स कंप्लीट करने पर आपको इन कोर्सिस का जो सर्टिफिकेट होता है जो कि कुछ ऐसा दिखता है जिसका इस्तेमाल आप अपने लिंक्डीन या रिजुमे में भी कर सकते हो तो कि यहाँ पर मेंशन रहता है यूनिक सर्टिफिकेट नमबर और यूरल जिसकी हल्प से आप इन सर्टिफिकेट को बड़े ही आराम से वेरिफाई भी करवा सकते हो अगर आप इन सर्टिफिकेट और कोर्सिस को फ्री में लेना चाते हो जहाँ पर कि मैं अपनी वीडियो में आपको हर एक टॉपिक का कोर्स बिल्कुल फ्री आफ कोर्स प्रवाइड करवा देता हूँ आप अल्रेड़ी जानते हैं कि यूडिमी पे आपको अलग-अलग टाइप के कोर्स फ्री में देखने के लिए मिल जाते हैं अब जिसमें भी जो प्लाइड कोर्स है जिनके साथ फ्री में आपको सर्टिफिकेट मिलता ہے वही कोर्स में आपको डेली वीडियो को तुरूप फ्री में देРЕता हूँ पर ये कोर्स एक कूपन कोर्ड की हल्प से फ्रे होते हैं जो कि एक limited time तक की course इसको free कर सकते हैं तो अगर आप उस time के बाद video देखते हैं तो हो सकता है coupon expire हो जाए इसलिए आप जल्दी से जल्दी आकर के video देख लिया करो उसमें आपकी मदद कर सकता है चैनल का ये subscribe बटन तो इसको अभी से on कर लो और यहाँ पर जो bell icon आएगा उसको all पर set कर देना इससे होगा क्या होगा ये कि आपको video जल्दी मिलेगा और जो बंदा जितनी जल्दी वीडियो देख रहा है उसको यहाँ से उतने ही ज़्यादा course free मिलने वाले देख सकते हो regular basis पर वीडियो आती ही रहती है तो आपको यहाँ से ज़रूर benefit हो जाएगा तो चलो करते हैं video start और जानते हैं यहाँ पर कौन-कौन से course आज free रहने वाले हैं शुरुआत में अल्रडी बता चुक हो 50 course free रहने वाले हैं सबसे पहला जो course रहेगा वो रहेगा canva t-shirt design का कौर्स की पूरी detail आप नीचे scroll करके देख भी सकते की course में क्या-का topic आपको पढ़ाई जाएंगे अब बात कर लेते हैं की course को free कैसे लेना है तो यहाँ पर आने का link मैंने वीडियो के description में दिया हुए description में आपको वैसे तो बहुत सारी link मिल जाएंगे आपको क्या करना है यहाँ पर जो number यहाँ पर दे रखे जिसे number one है और number two ऐसी यह number आगे धीरे धीरे बढ़ते रहेंगे आपको वीडियो आराम से देखना है और जहाँ पर आपको जो भी course अच्छा लगे और यह course आपको automatically free हो जाएगा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जब यह course free होगा तभी आपको free में मिलेगा जब free हो जाएगा आपको enroll नौपे click करना है और उसके बाद आपको login sign up कर लेना है जो कि आप लोग Google, Facebook के, Apple की help से कर सकते हो एक बार आपने course में enroll कर लेगा तो यहाँ पर आपको checkout वाला page आ जाएगा जहाँ पर total में आपको 0 रुपे शो कर देगा अब आपको बस enroll नौपे click करना है आपका सारा process automatic complete हो जाएगा अब आप course में enroll हो चुके हो तो मैंने live आपके सामने course में enroll करके इसलिए दिखा है ताकि आप सारा process detail में समठ सको और कोई भी comment में आके मिर को यह ना बोले कि वीडियो फेक बना गया है यहाँ पे नीचा आका time भी देख सकते हो आज ही का time में regular वीडियो बना रहा हूँ और थोड़ी दिर में upload भी हो जाएगी तो आप लोगों को बस वीडियो जल्दी देखना है तो course आपको free मिल जाएगे और जब यह course में आप register हो जाओगे तो आपके सामने ऐसा page आ जाएगा यहाँ पे start course का button भी है जिस पे click करके आप course के अंदर course की वीडियो को देखना start कर सकते हो जी हाँ यहाँ यहाँ पर course के अंदर वीडियो रहने वाली है जो की course content में आपको देखने के लिए मिल जाएगे अलग-अलग वीडियो इन सारी वीडियो को अगर आप चाहो तो download भी कर सकते हो बस उसके लिए आपको mobile phone में Udemy का app डाउनलोड करना पड़ेगा वहाँ पे आपको यहाँ पर download का icon मिल जाएगा जैसे आप वीडियो को download कर पाऊगे यह था पुरा process की किस्ते है किसे आपको course को लेना और free में आपको certificate मिल जाएगा बात कर लेते certificate कैसे मिलेगा certificate लेने के लिए आपको सारा course देखना है फिर overview नाम का section रहेगा यहाँ पर उसमें आना ह यहाँ पर आपको मिल जाएगा course को certificate जो की कुछ ऐसा रहने वाला है फिर चाहे तो आप इसे अपने resume में लगा सकते हैं अपने LinkedIn पे दे दो चै अपने portfolio में दे दो आपका काम बड़ आराम से हो जाएगा तो यह था सारा process जिससे आप यहाँ पर courses को free में certificate के सब ले सकते हो अगर आपको अभी कोई doubt है course free नहीं मिल पा रहा है तो comment करके बता देना है कि आपको क्यों सा course free चाहिए जो भी course चाहिए आप इसका पूरा नाम या course का topic होता है main वह भी आप लिख सकते हो काफी बार क्या होता है जिस instructor के थो आप course चाहरे हो तो वहाँ पर free कभी देता नहीं है या फिर होता ही नहीं या उस समय तो मैं आपको दूसरे instructor के courses भी वहाँ पर free में provide करवा सकता हूं तो बस आप comment कर देना सारी comment करे बिल आपको within 24 सा 48 hours के इंदर मिल जाएगा ठीक है तो यह आपका दूसरा course जो की adobe photoshop का रहने वाला है जो की free यहाँ पर दिखी रहा है तीसरा course microsoft word का है fourth course आपका यहाँ पर cap cut करेगा जो की video editing का एक tool रहने वाला है आगे चलेंगे बिना किसी देर किये यह course आपका जो रहेगा 5th नमर पर रहने वाला है AI sales prospecting का course आपको मिल जा सकते हैं next 6th course आपका English conversation का मिल जाएगा जिसने आप अपनी speaking English प्रूफ कर सकते है next course excel का मिलेगा आगे चलेंगे next course आपका 8th नमर पर यह भी excel का रहेगा 9th course Figma का रहेगा जो की UI and UX designing में आपको help कर देगा next course अगर कोई English exam के लिए प्रिपेर कर रहे तो आप इस course के थुरू एंडूल कर सकते है next course Japanese language का मिल जाएगा आप लोगों के लिए next course 12th नमर पर रहेगा AWS अगर कोई सीखना चाता है वो इस course में एंडूल कर सकता है course अभी free है और certificate सबको यहां पर free of cost देखने के लिए मिल आगे चलता है बिना किसी देर के यह course 13 नमबर पर रहेगा जिसके नतरा आप तेरा PHP, MySQL, Bootstrap और PDO के based projects देखने के लिए मिल जाएंगे 14th नमबर का course आपका quantum computing का है 15th course आपका बिना coding के machine learning का course मिल जाएगा AWS SageMaker के help से next course PyScript का रहेगा जिसमें आप web development भी कर सकते हैं अगला course data sonification का रहने वाले हैं आप इमने data को music में convert कर सकते हैं next course यहां पर 18 नमबर पर CapCut का मिल जाएगा next course Excel का मिलेगा beginners से advanced level का 20th course web development का रहने वाले है HTML, CSS, PHP and MySQL, WordPress जैसी चीज़े आप यहां पर सीख सकते हैं next course YouTube marketing का रहने वाला है इसके बाद है course Instagram marketing का है next course C++ programming language अगर कोई सीखना चाहता तो course आ चुका है आप फटा फटा कर course देख सकते हैं next course JavaScript का मिल जाएगा next course logo design का रहने वाला है जो कि आप Photoshop and Adobe Illustrating help से कर सकते हैं next course 26 नमर पर Google Docs का है यह एक तरीके सा Microsoft Word का भाई समझ लो 27 course UI UX design का course रहेगा जो कि आप Adobe XD और Figma दोनों की help से कर सकते हैं 28 course Startup Digital Marketing Consultant का course मिलेगा उसके लिए जो जो तूल्स ही है वह आप यहाँ पर देख सकते हूं next course 29 नमबर पर रहने वाला email ethical hacking का course मिल जाएगा e-light nmap hacking का course है इसके बाद Adobe Lightroom का course है जो कि आपको photo editing में help कर देगा 31 number course Adobe Lightroom का fit से मिल जाएगा तो यह दो बार शायद repeat हो गया है यहाँ पर एक बार हम काट देते हैं काम करते हैं next course 32 number का रहने वाला next.js का course मिल जाएगा react के उपर एक आप web app बना सकते हैं next course MySQL का course मिलेगा special for data analyst and BI के लिए next course data analysis का मिल जाएगा python के through next course Java का complete course मिल जिसके through आप software development सीख सकते हैं 36th course course Java का रहेगा इसके बाद 37th course आपका Greek, GMAT, CAT, SET, CMAT, MAT के exam के लिए आप यहाँ पर प्रिपेर कर सकते हैं इसके इसके इंदर different topics आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी next course 38 number पे AI का मिलेगा artificial intelligence next course Gen AI इन Generative AI का course आपको मिल जाएगा यहाँ पर 40th course आपका web designing का मिलेगा जिसके इंदर आप HTML, CSS और WordPress सीखेंगी next course 41 number पे रहने वाला है Google Flutter का तो Dart & Flutter सीख सकते हैं इसके बाद का course Java का मिल जाएगा next course Drupal का मिल जाएगा 44th course अपवर करेगा जिसमें आप फ्रिलांसिंग कर सकते हैं next course 45 number पे रहने वाला है Looker Studio और Google Data Studio का नाम भी चेंज हो गया है वो आप यहाँ पर सीख सकते हैं 46th course यहाँ Microsoft Clarity का रहने वाला है web analytics के लिए 47th course आपका जोगर रहेगा Graphic Design & Tutor Editing का रहने वाला है यह जो अर्थ जैसा आई का यहाँ पर देखकर पता भी लगा सकते हैं 49th number का course आपका Data Analyst का ही मिल जाएगा यहाँ पर Hindi में और जो आज का अखरी course Machine Learning का मिल जाएगा Hindi में यह थे आज के सारे course इसके अलावा अगर आपको कोई दूसरा course ही तो कमेंट कर सकते हो सारी कमेंट के reply 24 hours के अंदर अंदर मिल जाएगा जो जो सब्सक्राइब कर रहा है सिर्फ उन लोगों को सब्सक्राइब कर लेना कमेंट कर रिप्ला इस बेल एकन पर मिल जाता है और अगर मुझे से बात करनी हो तो इंस्टाग्राम पे हमारा पेज है टेकनिकल प्रो प्लस जहां का आप लिंक मैंने डिस्क्रिप्टिन दे दिया है और अब सर्च करके भी यहां तक आ सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तक तक करें सभी लोगों को टाटा बाइ बाइ एंड टेक केर